वेल गाइज ये है atomberg की तरफ से आने वाला इनका Zenova mixer grinder. Well mixer grinder बताने से पहले atomberg के बारे में तो आप जानते ही होंगे। बेसिकली ये एक स्मार्ट फैन ब्रांड है जो कि काफी टाइम से अपने फील्ड में तबाही मचा रहा है। लाइक आपको याद होगा कुछ ही टाइम पहले मैंने atomberg के फैंस का review भी किया था, जिनको यूज करते हुए मेरे को काफी टाइम हो गया और मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ। लाइक जो स्मार्ट फीचर्स ये प्रोवाइड करता है ना, एंड वो भी एक अफोर्डेबल प्राइस, उस चीज से ना मैं काफी ज्यादा खुश था। सो that मैंने सोचा भाई इनका जो zenova mixer grinder है उसको ट्राई करके देखते हैं। तो बेसिकली इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूँ, बट don't worry पूरा इसको टेस्ट भी करेंगे एंड इसमें जो बेहतरीन फीचर्स जिनको देख के मैंने इनको मंगाया वो भी बताऊं। और हाँ, atomberg BLDC motor technology में एक्सपर्ट तो है ही, साथ में इंडस्ट्री का लीडर भी है। Let's start with the unboxing. तो कुछ इस टाइप का हमारा बॉक्स आ जाता है। बॉक्स के ऊपर आपको इनका मॉडल नंबर देखने को मिल जाता है एंड पैकेजिंग लिटरली काफी सॉलिड है। बॉक्स के अंदर सबसे पहले आपको instruction manual cum warranty card and एक रेसिपीज के लिए क्यूआर कोड मिल जाता है। बाकी मिक्सर को बाहर निकाल लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ एक एक चीज के बारे में। गाइस यहाँ पर आपको एक mixer grinder एंड चार जार देखने को मिल जाते हैं, जिनमें से एक है 500 ml का चॉपर जार, एक आपको 500 ml का चटनी जार मिलता है, एक आपको 1 लीटर का ड्राई ग्राइंडिंग जार मिलता है एंड एक आपको 1.5 लीटर का लिक्विडाइजिंग जार देखने को मिल जाता है। अब वैसे जो मैंने ऑर्डर किया है ये रेड वाइन कलर में है, बट इसमें आपको ब्लैक एंड व्हाइट दो और कलर्स भी देखने को मिल जाते हैं। मेरे को रेड कलर पसंद था तो मैंने ये ऑर्डर कर लिया। स्टार्ट करते हैं बिल्ड से। जो mixer grinder का बिल्ड है ना, लिटरली काफी ज्यादा अच्छा आता है। नीचे की तरफ आपको एंटी स्किड वैक्यूम लेग्स देखने को मिल जाते हैं, तो आपका मिक्सर बिल्कुल हिलता नहीं है। इसके अलावा जो मिक्सर बॉडी है ना, कंप्लीटली पैक आती है, तो क्लीनिंग वगैरह का इतना लफड़ा नहीं होता एंड छोटी भी है तो रखने में आसानी होती है किचन में कहीं। बाकी जार्स के बिल्ड पे आए तो जो चॉपर जार है वो बेसिकली ट्रांसपेरेंट बिल्ड में आता है। अंदर की तरफ आपको चॉपिंग ब्लेड्स देखने को मिल जाती है। बाकी जार्स के बिल्ड की बात करूं तो जो chutney jar, dry grinding jar and liquidising jar है ना, ट्रस्ट मी गाइज, मैंने इस बजट रेंज में और भी मिक्सर ग्राइंडर्स ट्राई किए हैं, बट ये जो बिल्ड है ना, ये मेरे को देखने को नहीं मिला उनमें। बिल्ड वाइज डेफिनेटली काफी अच्छा काम किया है। साथ में आपको जो जार्स हैं वो बेसिकली हैंड्स फ्री मिल जाते हैं, मतलब लिड लॉक आता है इसमें, जो कि एंटी ग्रेविटी लिड लॉक्स हैं, तो बेसिकली इजी टू यूज हो जाता है mixer grinder. आपको जस्ट लिड लॉक्स को लगाना है, mixer grinder को चालू कर देना है, आपको हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, जैसा हम करते आए हैं अब तक। इसके अलावा यहाँ पर आपको BLDC motor देखने को मिलती है 550 वॉट्स। बाकी look wise definitely mixer grinder काफी अच्छा है। यहाँ पर आपको तीन स्पीड कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, वन टू थ्री। इसके अलावा एक आपको यहाँ पर कोर्स मोड देखने को मिलता है। अब कोर्स मोड क्या है ना, बेसिकली एक कंसिस्टेंसी प्रोवाइड करता है ग्राइंडिंग की, जहां पर आरपीएम कम कर देता है। तो लाइक आपको चटनी वगैरह की ग्राइंडिंग करनी है या चॉपिंग करनी है, इसके अलावा किसी भी फ्रूट का आपको जूस वगैरह बनाना है, तो जब भी जूसिंग होगी ना, तो जो आपके फ्रूट्स के सीड्स वगैरह हैं वो पिसेंगे नहीं, वो अलग हो जाते हैं। ये काम है जो कोर्स मोड करके देता है आपको। ऑल्सो चॉपर जार को जब हम यूज करते हैं ना मिक्सर में, तो आप उसको किसी भी स्पीड पे चलाओ, बट जो आरपीएम है वो 2000 ही रहेगा चॉपर के हिसाब से। इसके अलावा एडवांस सेफ्टी फीचर्स भी मिलते हैं आपको, लाइक यहाँ पर जार डिटेक्शन सिस्टम आता है, जहाँ पर अगर जार लगा हुआ नहीं है ना तो यहाँ पर आपको ये एक फॉल्ट एलईडी इंडिकेटर मिल जाता है जो कि मिक्सर को ऑन नहीं होने देगा, आप कितना भी ट्राई कर लो, जब तक कि जार मिक्सर में लग के सिक्योरली लॉक नहीं हो जाता। जार लगते ही लॉक होने के बाद आप मिक्सर को काम में ले पाओगे। इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया आपको एक वेंट लेस डिजाइन मिलता है, कोई वेंट वगैरह नहीं है यहाँ पर, कोई ओपनिंग नहीं है, तो बेटर हाइजीन के लिए काफी अच्छी चीज है ये भी। ऑल्सो यहाँ पर आपको एक सर्कल में एलईडी देखने को मिल जाती है जो काफी एस्थेटिक लुक देती है mixer grinder. भाई गाइस यहाँ पर सबसे पहले अपन चॉपिंग करके देखते हैं। बेसिकली मैंने किसी mixer grinder में चॉपर देखा नहीं है, तो ये भी एक पेन पॉइंट है, लाइक आपको चॉपर अलग से खरीदने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले चॉपिंग करके देखते हैं। सो गाइस आप देख सकते हो मैंने चॉपिंग कर ली काफी जल्दी, like within ten to twelve seconds chopping होके डन हो गई। एंड आप देख सकते हो चॉपिंग किस टाइप की हुई है। बेसिकली मैंने ऑनियंस चॉप किए because वही थोड़े हार्ड होते हैं। इसके अलावा हाँ मैंने ग्राइंडिंग टेस्ट भी किया है, वो भी आप देख लो। तो गाइज मैंने वैसे चने ग्राइंड किए थे because ये काफी हार्ड होते हैं, तो इजीली atomberg के mixer grinder ने इसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। ऑल्सो मैंने हल्दी की भी ग्राइंडिंग की थी जो कि लिटरली काफी हार्ड होती है, उसका टेस्ट ये रहा। सो you can see हल्दी को भी इसने पाउडर फॉर्म में इजीली कन्वर्ट कर दिया। So yes in grinding perfect निकल के आता है। बाकी जो कोर्स मोड है ना उसमें भी जो टेक्सचर की मैं बात कर रहा था ना आपसे, उसका भी मैंने टेस्ट किया था। तो बेसिकली मैंने चटनी को नॉर्मल एंड कोर्स मोड दोनों में पीसा है, दोनों का आपको टेस्ट दिखाता हूँ। अभी सबसे पहले हम कोर्स मोड में पीसने वाले हैं। तो you can see जो चटनी है ना एकदम जो सिलबट्टे वाला लुक होता है, जो सिलबट्टे वाला टेक्सचर होता है चटनी के अंदर, वो निकल के आया है। अभी मैं आपको नॉर्मल स्पीड वाली भी ग्राइंड करके दिखा देता हूँ। ये निकल के आती है हमारी नॉर्मल मोड वाली चटनी। तो you can feel the difference normal mode और कोर्स मोड की चटनी में। लाइक जो टेक्सचर है ना कोर्स मोड में, वो आप लोग देख सकते हो कितना अलग है एंड नेचुरल निकल के आता है। बट नॉर्मल मोड में चटनी वैसी ही पिसती है जैसी हम पीसते हैं। बाकी हाँ in coarse mode mixer grinder 5000 RPM पर। So in short guys, Atomberg का ये mixer grinder मेरे को नो डाउट काफी ज्यादा बढ़िया लगा। जहां पर सबसे बढ़िया चीज मेरे को लगी, पहली तो यहाँ पर आपको बीएलडीसी मोटर मिलती है जो कि आपको एक wide range of grinding speed दे देती है, लाइक 2000 आरपीएम से लेके 18000 आरपीएम तक। उसी के साथ कोर्स मोड जो है ना वो लाइक एक काफी नई चीज है जो कि लाइक आपको जो टेक्सचर मिलता है ना चटनी वगैरह में या फिर फ्रूट्स के अंदर जो सीड्स वगैरह के पिस जाने की प्रॉब्लम होती है वो नहीं होगी। लास्टली वाइज लुक वाइज मेरे को काफी बढ़िया लगा। सारे जार्स के अंदर हमें लॉक मिल जाता है, वो भी एक काफी बढ़िया चीज है। एंड जैसा कि मैं बोल चुका हूँ जार्स का जो बिल्ड है ना वो लिटरली काफी ज्यादा हैवी निकल के आता है। ऑल्सो mixer grinder का बिल्ड भी काफी बढ़िया है। और एक बात आपने नोटिस की होगी, जब मैंने इसमें ग्राइंडिंग एंड चॉपिंग वगैरह की थी ना तो mixer grinder हिल ही नहीं रहा। लाइक आप किचन में स्लैब पर रख के इसको यूज करोगे ना तो इसमें वो वाइब्रेशन नहीं है जो कई मिक्सर ग्राइंडर्स में मैंने देखा है। इन शॉर्ट गाइस, इस mixer grinder को यूज करते हुए ना मेरे को लगभग दो हफ्ते हो चुके हैं, तो मेरा एक्सपीरियंस तो ना लिटरली काफी ज्यादा बढ़िया निकल के आया जिस प्राइस में आ रहा है। प्राइस की बात करूं तो लगभग सेवन थाउजेंड रुपीज में मिल जाएगा आपको। वैसे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप जाके चेकआउट कर लेना। अगर आपका बजट पांच हजार से ऊपर है डेफिनेटली मैं रिकमेंड करता हूं आप इस वाले mixer grinder को परचेस कर सकते हो। आपके काफी सारे काम ना एक ही mixer grinder में हो जाते हैं। सो यार सात हजार रुपए में आप खरीद सकते हो। बाकी गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में मेरे को बताओ और किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हो, मैं डेफिनेटली लाने की कोशिश करूंगा। बाकी मैं मिलता हूँ जल्दी से किसी नई वीडियो में किसी नए गैजेट के साथ में।